Hello and welcome to the studio members. आज हम ओवरऑल्टी को trade कर रहे हैं। मॉर्निंग में अपने ग्रुप पर हमने एक मैसेज पोस्ट किया था, वॉइस मैसेज के आज के दिन trading को अवॉइड कीजिएगा बिकॉज मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर आपको पेशेंस नहीं है आपके अंदर, आपको trade एग्जीक्यूट ही करना है, मतलब कोई अच्छी कंफर्मेशंस नहीं है, किसी तरह का स्टॉक सिलेक्शन नहीं है, बस कोई भी स्टॉक है जो भी मेरे सामने है, वो चाहे जितना भी चला हो, वो चाहे जहाँ भी हो, हमें trade एग्जीक्यूट करना ही करना है। तो अगर इस तरह से आप trade करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, अदरवाइज अगर आज के दिन आप trade को अवॉइड करते हो तो ये आपका कहीं ना कहीं एक प्लस पॉइंट होगा। आगे बढ़ते हैं एंड आज के जो हमने trade अपना एग्जीक्यूट किया है, एक्चुअली बिल्कुल सपोर्ट पर ही ओवरऑलिटी का ये जो रेंज है 858.50 की जो रेंज है, एंट्री हमने इसी अपनी एक रेंज पर ली है, इस सपोर्ट पर वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस के साथ। सो डे लो का अपना स्टॉप लॉस था एंड टारगेट्स हमने काफ़ी हाई के ऊपर टारगेट्स हैं बिकॉज प्राइस कम से कम भी अगर हम इसके अंदर मार्क करते हैं तो ये वाली जो रेंज है हमारा, यहाँ तक प्राइस के अंदर मूवमेंट्स हो सकते हैं, प्राइस यहाँ तक जा सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं। एस्प्रेसो प्रॉफिट्स काफ़ी तेज़ हो रहे हैं बिकॉज ओवरऑल्टी की एक एक कैंडल वन वन परसेंट की बन रही है। ओके, सो हम अपने टर्मिनल के ऊपर लॉगिन हो चुके हैं एंड यहाँ पर सबसे पहले ओके देखिए मूवमेंट्स डाउन साइड की स्टार्ट हो चुकी हैं। हमें अब निकलना ही पड़ेगा बिकॉज यहाँ पर वॉल्यूम्स कुछ ज़्यादा इंक्रीज हुई हैं और प्राइस बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। अगर यहाँ से आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा मूवमेंट इसके अंदर हो चुका है, लगभग ढाई परसेंट का मूव हम लोगों ने कैच किया है। सो, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है लगभग पोजीशन बुक में देखते हैं फोर्टीन फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट अपना चल रहा है। देखिए थाउजेंड रुपीज़ का अप डाउन बिल्कुल सेकंड्स में हो रहा है। फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के प्रॉफिट के अंदर हम लोग बने हुए हैं। थोड़ा सा मूवमेंट शांत होने देते हैं, उसके बाद में जो भी अपनी एनालिसिस है, किस तरह से हम इसको trade कर रहे हैं, कहाँ से हमने सपोर्ट्स डिफाइन किए थे, क्या स्टॉप लॉसेस वगैरह। स्टॉप लॉस एक्चुअली यहाँ पर आप देख सकते हैं 854.85 के मेरे स्टॉप लॉसेस हैं। ऑर्डर बुक ओपन करते हैं 88 क्वांटिटीज के साथ 854.85 ये स्टॉप लॉसेस है अप साइड के एंड यहाँ पर एंट्री अपनी 858.50 की। सो पोजीशन बुक 15,000 रुपीज़ के लगभग हैं यहाँ पर हम लोग। आई थिंक हमें यहाँ से अभी निकल जाना चाहिए। टारगेट्स जो भी हमारे हैं हम अपने टारगेट्स को रिवाइज करेंगे। 875.50, 875 हम अपने टारगेट्स को आज के दिन रिवाइज कर रहे हैं, स्ट्रेच नहीं करेंगे इसको, हम रिवाइज करेंगे। 875 हमें यहाँ से निकलना होगा। मूवमेंट बहुत स्पीड से है, देखिए जितना भी बड़ा मूवमेंट हुआ है बिल्कुल भी मौका नहीं मिला हमें। जस्ट एंट्री ली है, दो कैंडल में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया, चार कैंडल में। सो 875 का प्राइस है, हम यहाँ से निकलेंगे। चलिए जल्दी से निकल चलते हैं क्योंकि बहुत क्विक trade है ये, बहुत ज़्यादा स्पीड के साथ मूव, साथ ये मूवमेंट्स हुए हैं। तो स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल करते हैं।
Okay, stop loss cancel, position books and eight seventy five. देखिए जितना भी प्राइस, ये प्रॉफिट्स वगैरह जो भी हमारा चल रहा है, अगर आपके पास एक सही वे है, एक प्रॉपर वे है stocks को trade करने का, stocks को सिलेक्ट करने का, उसके अंदर के ट्रेंड्स को किस तरह से हम डिफाइन करते हैं, उसके अंदर स्टॉप लॉसेस किस तरह से लगाए जाते हैं, एंट्री कैसे ली जाती है, टारगेट्स कैसे डिफाइन किए जाते हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जिनका यूज़ हम अपने ट्रेड्स के दौरान करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा समय मार्केट को देना है। देखिए इतनी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट, आप कोई भी स्टॉक उठा करके देख लीजिए, प्राइस अभी 75 के ऊपर चल रहा है। सो 75.35, ये भी यहाँ से बाहर ही हो जाते हैं चुपचाप हम लोग, बिकॉज ज़्यादा लालच अच्छा नहीं। 75.20 है, 875 लीजिए ऑर्डर्स निकल गए मेरे। ओके, एंड हम अपने trade से यहाँ से बाहर हैं। ऑर्डर बुक एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए 88, 88, 888, 88 शूट किया था एंड जितनी भी क्वान्टिटीज़ थी सारी की सारी हमारी निकल गई हैं। जस्ट 20 मिनट के अंदर हम कहेंगे कि हमको हमारे सारे के सारे टारगेट्स मिल गए। 1 2 3 4 एंड ये 5, 5 कैंडल है, 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव। आधे घंटे के अंदर अंदर हमने अपना ये 14,000 रुपीज़ का प्रॉफिट आज की मार्केट के अंदर ग्रैब किया है, जो कि मेरे लिए एक सेटिस्फाइड मूवमेंट है एंड एक सेटिस्फाइड प्रॉफिट है। ओके, सो अब हम लोग चलते हैं अपने stocks के ऊपर, बिकॉज अभी टाइम नहीं था कि रनिंग मार्केट में हम इसको एनालाइज करें। एंड अब हम अपने आज के स्टॉक को, ओवरऑलिटी को एनालाइज करते हैं higher and lower time frame के ऊपर। सो मूव ऑन करते हैं अपने stocks के ऊपर। देखिए प्राइस सेम रेंज से नीचे की दिशा में आ रहा है, लीजिए गिर गया वो। <laughs> यही होता है एक लेवल को पहचानना, एक सही लेवल आइडेंटिफाई करके उस रेंज के ऊपर एंट्री बनाना और कहाँ पर आप निकलते हैं, क्या आपका स्टॉप लॉस बनता है, इन सभी चीज़ों को देखना। डेली टाइम फ्रेम पर देखिए आप, ये कुछ जोन हमारा बना हुआ है। यहाँ पर जो अपना ये ग्रीन और रेड लाइन आप देख रहे हैं, एक्चुअली ये एक सपोर्ट है। यहाँ से प्राइस हमारा कई बार अप साइड की तरफ और सेम रेंज से ही डाउन, देखिए यहाँ से ये अप और वापस से प्राइस हमको आज उसी रेंज पर मिला था, एग्जैक्ट सपोर्ट पॉइंट्स पर। अब देखिए हम क्या करते हैं, इसको और डीपली एनालाइज करते हैं। ये जितनी भी मेरी रेंजेस हैं, ये जितने भी मेरे स्विंग्स हैं, ये सभी स्विंग्स आई होप कि आप लोग समझ पा रहे होंगे, देख पा रहे होंगे। इन सभी स्विंग्स को हम डिलीट कर देते हैं, ये सारे हमने डिलीट कर दिए। यहाँ पर swing highs and swing lows है, ये तो एक मेथड है जिसके थ्रू हम लोग अपने सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस डिफाइन करते हैं। वॉल्यूम्स एक मेथड है जिसके थ्रू हम अपने सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस डिफाइन करते हैं। उसके बाद कैंडल बाई कैंडल जब हम प्राइस को रीड करते हैं वो तीसरा मेथड है जिससे हम अपने सपोर्ट, इस तरह से कई सारे मेथड्स हैं जिसका यूज़ हम हायर टाइम फ्रेम पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को डिफाइन करने के लिए करते हैं।
हर बार हम आपसे कहते हैं कि अपने सिस्टम को पहले से ज़्यादा मजबूत करने की दिशा में हर trader का अपना, अपनी एक अप्रोच होनी चाहिए। आज से एक साल पहले जो सिस्टम हम यूज़ किया करते थे, अभी वो मेरा सिस्टम दूसरा है, उसको और इम्प्लीमेंट किया। ऐसे ही करते करते कोई भी एक सिस्टम फिक्स नहीं हो सकता। हाँ, आपके मेथड्स फिक्स हो सकते हैं। अब डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग यहाँ पर मार्किंग्स करेंगे अपनी। जैसे ये एक रेंज है मेरी, ये जो ब्लैक वाली आप कैंडल देख रहे हैं, प्राइस ने यहाँ पर एक स्विंग लगाया था और ये अपना एक लो था। हम क्या करेंगे, अपने स्विंग्स को मार्क करेंगे, हाइज एंड लो। ओके, ये सिंपल सी चीज़ हमने ये अपनी एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर ली। प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिरा है, अगेन ये मेरा एक हाई लग गया। यहाँ पर समझ पा रहे हैं हाइज और लोज का गेम। अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, जो भी मेरे सपोर्ट्स वगैरह हैं हम इनको ड्रॉ करेंगे और इन सपोर्ट्स के पास में देखेंगे कि प्राइस की मूव्स क्या हो रहे हैं। एक तो देखिए हमने ये वाला सपोर्ट अपना ड्रॉ किया, ओके, यहाँ पर प्राइस ने कल के दिन अपने सपोर्ट्स को ब्रेक किया था। कल के दिन मार्केट यहाँ से नीचे गिर गई थी और ये प्राइस का एक बहुत मेजर सपोर्ट था। तो ये वाले जो सपोर्ट्स आप देख रहे हैं ये बहुत मेजर सपोर्ट्स थे। प्राइस ने कल के दिन उस रेंज के नीचे सपोर्ट्स ब्रेक किए थे। अभी आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर हम देखते हैं तो कल के ट्रेडिंग सेशन का प्राइस ने आज के दिन लो किया, लो ब्रेक किया, मतलब गैप डाउन ही कर दिया था वहाँ से। एंड मॉर्निंग में ही प्राइस हमारा जो ओपन हुआ था वो नीचे की दिशा में ओपन हुआ। एंड अब यहाँ पर भी कुछ ना कुछ सपोर्ट्स होंगे। ये वाला जो एक जोन बना, प्राइस नीचे की दिशा में गिरने के बाद जब ये अप साइड की तरफ गया तो यहाँ पर भी कुछ ना कुछ इसके सपोर्ट्स बने होंगे। हमें आइडेंटिफाई करना है कि वो कौन सी कैंडल है जिसको हम मार्क कर सकते हैं और करंट सिचुएशन में वो हमारे लिए एक सपोर्ट का काम करेगी। प्राइस में क्या होगा, ऐसे ही किसी भी कैंडल को तो हम मार्क नहीं कर सकते, यानी कि एक सपोर्ट होगा। यहाँ पर प्राइस आकर के इसके अंदर से बाउंस आपको देखने को मिलते हैं। हमें वो कैंडल डिफाइन करनी है जिसके थ्रू ये सपोर्ट आइडेंटिफाई हो रहा है। ये वाला सपोर्ट, ये कैंडल हमारी आज की कैंडल है और जो सपोर्ट हमने ड्रॉ किया है ये मेरा प्रीवियस सपोर्ट है। अब देखिए, अब यहाँ पर आप कैंडलस्टिक का एक नेचर देखिए। प्राइस जब मेरा डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा था तो यहाँ पर प्राइस का एक मूवमेंट देखिए, अप में जाते हुए इसने एक ये वाली कैंडल डिफाइन की थी, अपनी रेड वाली कैंडल, जिसने क्या किया था, अप में जाते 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 एक रिजेक्शन डिफाइन कर दिया, मतलब प्राइस के अंदर रिजेक्ट हो गया था प्राइस हमारा। यहाँ से इस वाली कैंडल से प्राइस हमारा रिजेक्ट हुआ था। देखिए ये स्विंग प्राइस ने ब्रेक किए थे, एक दो तीन, तीन कैंडल्स जब एक लो लगा देने के बाद में ये तीन कैंडल्स अप साइड की तरफ जा रही थी, तो ये वाली एक कैंडल थी जिसने प्राइस को रिजेक्ट किया था डाउन साइड की तरफ। अब ये कैंडल अगर मेरी इंपॉर्टेंट है, प्राइस ने क्या किया था, यहाँ से रिजेक्शन आया था, यानी कि इसका हाई मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा और प्राइस जब तक अपने इस रेजिस्टेंस को देखिए ब्रेक नहीं किया था तब तक अपनी इस रेंज के नीचे ही ये रुका हुआ था और इसके बाद में प्राइस मेरा अप साइड की तरफ चला गया।
अगर हमारे लिए ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर का हाई इंपॉर्टेंट है तो क्या हमारे लिए ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर का लो इंपॉर्टेंट हो सकता है? ये बेशक रेजिस्टेंस और सपोर्ट की तरह मेरे लिए ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल काम करेगी। क्यों करेगी अभी हमने बताया। फिर से समझिए इसको, बहुत मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस बनाने में, आप लोगों तक पहुंचाने में, उसे एडिट करने में, रिकॉर्ड करने में। तो अगर वीडियो से आप कुछ ना कुछ सीखते हैं, वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिएगा। यहाँ से देखिए प्राइस डाउन से अप साइड की तरफ जा रहा था, डाउन से अप में जाते हुए प्राइस ने एक रिजेक्शन दिखाया, मतलब अप में जाते हुए एक रिजेक्शन पॉइंट मिला और प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गिरा। किस कैंडल के माध्यम से गिरा? इस वाली कैंडल के माध्यम, यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर का लो मेरे लिए एक सपोर्ट और ये एक रेजिस्टेंस बन जाएगा। ओके, तो हमने अपनी इस पूरी ये जो ड्राइंग वगैरह की है इसको देख करके या इसको एनालाइज करके हमने एक कैंडल का यहाँ पर एक कैंडल अपने निर्धारित की, जिसके थ्रू हम आज की मार्केट सेशन के लिए इस कैंडल को एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस मान सकते थे। ओके, एंड अब हम इन सभी लाइंस को कर देते हैं डिलीट। कल के सेशन का जो लो था वही हमारा ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर का हाई था। आज के सेशन का जो लो है वही ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर के लो का लो बना। इसके आसपास आपकी मार्केट घूम रही है। ओके, अब जब आप इसके लोअर टाइम फ्रेम्स पर आओगे तो लोअर टाइम फ्रेम्स पर देखिए, बिकॉज ये वाला जो एरिया अपना बना था आज का, आपको याद होगा जो हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया है जस्ट इस वाली रेंज पर लगाया, 20 पैसे शायद अप या डाउन है। यहाँ से एक बार देखिए स्टॉप लॉस चेक कर लेते हैं ऑर्डर बुक में जाकर के 854.85 का स्टॉप लॉस था एंड यहाँ पर भी देखिए जो स्टॉप लॉस हमारा है 854.85, मतलब 50 पैसे के आसपास का ये फर्क है। तो सेम रेंज को हमने यूज़ किया है स्टॉप लॉस लगाने के लिए, बिकॉज हाई टाइम फ्रेम पर भी एक इंपॉर्टेंट रेंज है एंड जब हम इंट्राडे के लेवल्स के अकॉर्डिंग देख रहे हैं तो यही मेरा एक लो भी है, यानी कि ये स्टॉप लॉस मेरा सबसे सेफ स्टॉप लॉस बनेगा। तो ये तो बन गया मेरा स्टॉप लॉस, तो इसका कलर कर देते हैं हम लोग थोड़ा सा चेंज। एंड अब बारी आती है अपनी एंट्रीज की। एंट्रीज के लिए हमने क्या किया कि मॉर्निंग में जो मेरे स्विंग्स बने हुए थे, क्योंकि अगर प्राइस मेरा यहाँ से वीक था तो ये नीचे की दिशा में चला जाता अपना, बट क्या किया है प्राइस ने कि एक सपोर्ट पर आ जाने के बाद में, इन लाइंस को याद रखिएगा, सपोर्ट पर आ जाने के बाद में प्राइस जब मेरा वापस से अप साइड की तरफ जाने लगा तो ये जो स्विंग्स थे प्राइस वापस मेरा अपने स्विंग्स के अंदर एंटर कर गया। तो इसके अंदर जो हमको हमारी एंट्री मिली 858.50 की हमारी एंट्री थी, तो ये पॉइंट बन गया था अपना एंट्री का पॉइंट। सो ओवरऑल अपना ये सेटअप था आज की ट्रेडिंग सेशन का। हायर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस को एनालाइज किया, लोअर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस को एनालाइज किया, वॉल्यूम्स की अपनी कंफर्मेशंस ली एंड उसके बाद में अपना ये आज का trade एग्जीक्यूट किया। ओके, वॉल्यूम्स के आधार पर भी जब आप ओवरऑलिटी को देखोगे तो एक ठीक ठाक वॉल्यूम्स इसके अंदर आपको आज के दिन जनरेट होती हुई नजर आएंगी।
सिर्फ ये एक कैंडल, अगर हमें इसी एक कैंडल का मूव मिल जाता है तो फिफ्टीन थाउजेंड के ऊपर का हमारा प्रॉफिट होता है, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड का। बट जिस रेंज से देखिए हम लोग यहाँ पर निकले हैं, जैसे ही हम यहाँ से निकले हैं प्राइस मेरा सीधे नीचे की दिशा में गिर गया। तो अब हम लोग मिलते हैं अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। आई होप कि आज के इस वीडियो से ज़रूर आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा and thank you, good bye and we will meet again.